Hi everyone, this is Tushar Gupta. Nineteen को मेरा Bank Of India का एग्ज़ाम हुआ था, तो उसका मैं सेल्फ गिवन एनालिसिस देने वाला हूँ। हाँ, इसमें इंग्लिश, Maths, रीजनिंग, GK और डिस्क्रिप्टिव ये चीज़ें पूछी गई थी। तो इंग्लिश में मैंने थर्टी थ्री अटैम्प्ट किया था। English was quite easy, English easy आया था एंड ईजिली क्वालिफाई कर सकते थे इंग्लिश तो। देन रीजनिंग, रीजनिंग मैंने ट्वेंटी सेवन टोटल अटैम्प्ट किया हुआ है, जिसमें से मैंने तीन पजल्स बनाई हैं and quoted syllogism, blood relation and quoted directions, ये तीनों चीज़ आई थी। तो मतलब कि पेपर वाज टफ, रीजनिंग का सेक्शन फर्स्ट शिफ्ट में तो टफ ही आया था। एंड uh, मुझे रीजनिंग में एक चीज़ समझ में नहीं आई कि इसका marking scheme क्या होने वाला है, वो वन पॉइंट फाइव होगा या फिर क्या होगा, क्योंकि पर question पे ना लिखा नहीं हुआ था, ना ही प्लस टू लिखा था ना ही प्लस वन लिखा था, तो वो समझ नहीं आ रहा है मेरे। देन नेक्स्ट मैंने GK, GK में मैंने टोटल सेवनटीन अटैम्प्ट्स किए हैं, जिसमें से सेवन टू एट पक्का रॉन्ग होने वाले हैं, क्योंकि GK भी टफ आया था, मतलब मेरे लिए तो टफ आया था। देन नेक्स्ट मैथ सेक्शन में मैंने ट्वेंटी question टोटल अटैम्प्ट किए हुए हैं, जिसमें से दो डी आई अटैम्प्ट किए हैं। डी आई कैलकुलेटिव थे, ईजी थे लेकिन टाइम टेकिंग थे। आ, उसमें से मैंने सिंप्लीफिकेशंस आए थे वो किए हैं एंड पाँच छः question मैंने अरिथमेटिक शायद किए हैं, इतना ही किया है। एंड फिर डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव में तीन तीन चीज़ें आए, तीन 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 लेटर ऑप्शंस थे, तीन लेटर में ऑप्शंस थे और तीन ऐसे में ऑप्शंस थे। तो लेटर में से मैंने चूज़ किया था कि पासबुक नहीं इशू करनी है तो उसके लिए आप लेटर लिख दो, वो मैंने चूज़ किया। एंड ऐसे में एक स्टेटमेंट थी एजुकेशन के ऊपर मैंने लिखा, एक स्टेटमेंट थी, किसी बंदे ने एक स्टेटमेंट दी हुई थी तो उस पर ऐसे लिखना था, तो वो लिख दिया। तो मेरा एक, अ, मेरे, मतलब कि मेरे साथ इशू ये हो गया सेंटर पे कि जो मेरा कीबोर्ड था वो अच्छे से काम नहीं कर रहा था, मतलब फंस रहा था एंड स्पेस बार भी उसका थोड़ा इशू कर रहा था। तो मैंने किसी तरीके मैनेज किया, उन्होंने चेंज तक की नहीं किया। तो या इतने तो टोटल मेरा अटैम्प्ट रहा है नाइन्टी सेवन। एंड प्लीज़ आप लोग भी बताओ कि आपने कितना किया। Till then bye bye.